नमस्कार साथियों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सबके अपने YouTube channel dear Guruji पर। और आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। सभी लोग अच्छे से दिवाली को मनाइए, इको फ्रेंडली दिवाली मनाइए, पॉल्यूशन कम फैलाइए, आप लोग पटाखे कम फोड़िए, क्योंकि आज आपको घाटा नहीं हो रहा है बट फ्यूचर में पॉल्यूशन की वजह से बहुत ज़्यादा घाटा होगा। काफ़ी सारे ऐसे जानवर हैं जो आपके पटाखे फोड़ने की वजह से मर जाते हैं, तो प्लीज़ पटाखे कम फोड़िए। अभी आप लोग बिल्कुल मैच्योर हो चुके हो, अपने आसपास के जो बच्चे हैं उनको भी थोड़ा बताइए इससे क्या-क्या घाटा होता है। तो प्लीज़ पटाखे मत फोड़िएगा, आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है, इको फ्रेंडली दिवाली मनाइएगा। और डियर Guruji यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको एक बार फिर से दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। साथ ही साथ दोस्तों रीजनिंग का जो आज का प्रैक्टिस सेट है, यहाँ पर काफ़ी सारे लोग कह रहे थे कि सर क्वेश्चंस के नंबर को बढ़ाइए, तो आज मैं काफ़ी सारे क्वेश्चन यानी कि 30 क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। सभी क्वेश्चन जो है आपके बिल्कुल एग्जाम के पैटर्न पर हैं, जैसा आपके एग्जाम में पेपर में आपका क्वेश्चन पूछा जाता है, तो सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो अंत तक देखिएगा। तो चलिए सर स्टार्ट करते हैं। तो पहले क्वेश्चन से, तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भाई उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे शब्द से वही संबंध है जैसा कि दूसरे शब्द का पहले से है। देखिए 1012 है, इसका संबंध 121 से है। अब देखिए ध्यान से इस क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, 1012, यहाँ पर जो ये पहला है और ये आखिरी है, 10 और 12 है ना, तो ये भाई 10 है और 12 है, इनका गुणा करो कितना हो जाएगा 120, इसमें एक जोड़ दो कितना आ जाएगा आपका 121 आ जा रहा है। वही सेम चीज़ यहाँ भी करना है भाई, 14 है और 16 है ना, तो 14 गुणे 16 करो, तो 14 गुणे 16 करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, 14 गुणे 16 करने पे आपका आता है 224, और 224 में एक जोड़ दोगे तो 225 हो जाएगा। तो यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर जिसका फर्स्ट सेकंड है 225, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ध्यान से देखिएगा। कह रहा चार संख्या युग्म दिए गए हैं जिनमें से कोई तीन प्रकार समान है अतः उनका एक समूह बनता है, उस संख्या युग्म को चुनिए जो इस समूह में नहीं आता है। अब देखिए 32 और 15 है, इसके बाद आपका 74 38 है, 56 27 है, 86 42 है। देखिए यहाँ पर क्या हो सकता है भाई, 32 और 15, देखिए 32 में से 2 घटाओ, 32 में 2 घटाओ कितना हो जाएगा 30, कितना आ जाएगा सर आपका 30, 30 का आधा आपका हो गया क्या 15 हो गया। इसी तरह 74 में से 2 घटाइए तो 74 में से 2 घटाओ तो आपका 72, 72 का आधा 36 होना चाहिए यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर 38 है। लेकिन और सब में देखिए 56 है, 56 में से 2 घटाओ 54, 54 का आधा 27 होता है, 86 में से 2 घटाओ आपका कितना होता है सर 84, और 84 का आधा 42, यानी कि सब में से 2 घटा के आधा कर दो तो सेकंड वाला नंबर आ जा रहा है। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी में 72 का आधा 36 होना चाहिए, बल्कि यहाँ पर 38 दिया गया, तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, विकल्प जो है आपका अलग हो जाएगा, समूह से अलग हो जाएगा। क्लियर है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कथन निष्कर्ष, बहुत सारे पेपर में आपके क्वेश्चन आते हैं, कम से कम 7-8 क्वेश्चन, अगर 30 क्वेश्चन आना है आपके पेपर में तो 30 में से आप मान के चलो कि 5 क्वेश्चन तो यहाँ से रहने ही वाले हैं।
चाहे कथन निष्कर्ष हो, चाहे आपका पूर्वावधारणा हो, चाहे आपका कथन तर्क वाला हो, कुछ भी हो सकता है उसमें से। अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, कथन का एक समूह दिया गया, ए कह रहा है देखिए ध्यान से कि जिनी उत्तर दिशा की ओर मुंह करके खड़ी है। अब जिनी जो है उत्तर दिशा की ओर मुंह करके खड़ी है, मान लीजिए जिनी है, अब यहाँ पर उत्तर दिशा आपका ऊपर होता है ना, तो ये उत्तर दिशा की ओर मुँह करके आपकी जिनी खड़ी है। फिर कह रहा है हेमंत और जिनी लंबवत दिशाओं में मुँह करके खड़े हैं, यानी कि हेमंत और जिनी जो हैं लंबवत दिशाओं में, यानी कि जिनी अगर यहाँ पर तो हेमंत यहाँ पर भी हो सकता है आपका, हेमंत यहाँ पर भी हो सकता है, यानी कि हेमंत आपका पश्चिम में भी हो सकता है, आपका पूरब में भी हो सकता है, क्योंकि लंबवत आपका ये भी है तो ये भी है। अब क्या कह रहा है क्वेश्चन ऑप्शन कह रहा है कि क्या हेमंत दक्षिण पूर्व की ओर मुँह करके खड़ा है, इस समस्या का समाधान करने के लिए निर्धारित कथनों में से किसका प्रयोग किया जाना चाहिए। अब देखिए अगर इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर हेमंत या तो पश्चिम में होगा या तो पूरब में होगा, लेकिन यहाँ पर दक्षिण पूरब की बात हो रही है, तो यहाँ पर स्पष्ट हम लोग कह सकते हैं कि भाई आ, क्या हेमंत दक्षिण पूर्व की ओर खड़ा है, तो नहीं भाई नहीं खड़ा है। अब यहाँ पर अगला है कि इस समस्या का समाधान करने के लिए निर्धारित कथनों में से किसका प्रयोग करना चाहिए, तो भाई हम लोग इसका भी यूज करेंगे क्योंकि इधर खड़ी है, और सेकंड का भी यूज करेंगे। तो हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं ए और बी दोनों एक साथ भी अगर कर लें तो भी तय करना संभव है कि वो कौन सी दिशा में खड़ा है। तब भी देखो अगर ए का भी यूज कर लो बी का भी यूज कर लो, तब भी आपको भी क्लियर नहीं है पश्चिम में है या पूरब में है। तो हम लोग ना तो ए का यूज करके ना तो बी का, यानी कि ए और बी के अलावा एक चीज़ और आपको देना चाहिए कथन, तब जाके यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखा जाए तो ऑप्शन जो इसका डी है वो एग्जैक्ट यानी कि परफेक्ट आंसर हो जाएगा। ए और बी दोनों के साथ तय करना भी संभव नहीं है कि भाई हेमंत की दिशा क्या है। क्लियर है, तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, यहाँ पर क्या कह रहा है कि फातिमा अपने पति से मुस्तफ़ा का परिचय कराते हुए बोली कि उसके भाई यानी कि मुस्तफ़ा के भाई, देखिए ध्यान से, फातिमा अपने पति से मुस्तफ़ा का परिचय करा रही है ना, तो मुस्तफ़ा कह रहा है उसके भाई यानी कि मुस्तफ़ा का भाई यानी कि ब्रदर हो जाएगा, उसके भाई के पिताजी यानी कि इनके जो पिताजी हैं, फादर जी हैं भाई, इनके दा मेरे दादाजी के एकमात्र पुत्र हैं, यानी कि फातिमा के दादाजी, फातिमा के दादाजी यानी कि यहाँ पर इनके भी ऊपर हो जाएगा एकमात्र पुत्र, यानी कि इनके जो ऊपर जो ग्रैंडफादर उनके एकमात्र ये, तो फातिमा के दादा यानी कि यहाँ पर कहीं फातिमा आ जाएगी, भाई बहन में हो जाएंगे। तो भाई फातिमा मुस्तफ़ा से किस तरह संबंधित है, देखा जाए एक ही जनरेशन में आ रही हैं, तो आराम से हम लोग कह सकते हैं भाई फातिमा जो है मुस्तफ़ा की क्या हो जाएगी, बहन हो जाएगी ना। फातिमा मुस्तफ़ा से कैसे संबंधित है, तो फातिमा मुस्तफ़ा की बहन हो जाएगी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका डी बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों, बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं, कुछ भी आपको करना नहीं होता, बस आपको एक अच्छे से एरो बना लेना होता है, जनरेशन गैप को अच्छे से दिखाना होता है। इसका पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा, तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे दिया गया, वहाँ से जुड़ जाइएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देखो, यहाँ पर क्या कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रत्येक अक्षर को यदि वर्णमाला में उसके क्रमांक के समान मूल्य दिया जाए तो निम्नलिखित में से किसके सभी अक्षरों के मूल्यों का योग सर्वाधिक होगा। सर्वाधिक किसका होगा, तो देखो पहले भाई यहाँ पर H E A R T है, अब सबको यहाँ पर जोड़ना तो पड़ेगा, ये तो है ना, लेकिन यहाँ पर पहले एक काम करो ना, जोड़ना पड़ेगा वो तो अच्छी बात है। पहले देखो यहाँ पर बड़े बड़े अक्षर सबसे किसमें है, तो सबसे बड़ा अक्षर देखिए एस इसमें है, तो यहाँ पर ये भी हो सकता है, और यहाँ पर टी भी है, टी यहाँ पर दो बार है, बट ऐसे आप लोग अंदाज़ा नहीं लगा सकते हो, सबको जोड़ना ही पड़ेगा। तो फटाफट जोड़ो भाई, हार्ट है ना, तो फटाफट जोड़ते हैं। हार्ट मतलब आठ और ई मतलब पाँच, आठ पाँच तेरह, एक चौदह, चौदह फिर अट्ठारह होता है, चौदह अट्ठारह और यहाँ पर बीस है, तो चौदह अट्ठारह और बीस यानी कि चौदह और अट्ठारह हो जाएगा आपका बत्तीस, बत्तीस बीस आपका हो गया बावन, तो इसका हार्ट का मतलब आपका बावन हो गया। लीवर को जोड़ लेते हैं तो लीवर आपका क्या होगा बारह, बारह और यहाँ पर नौ है यार, बारह नौ, बारह और नौ कितना हो जाएगा, नौ दो गया इक्कीस, उसके बाद भी है इक्कीस और बाईस यानी कि इक्कीस दूना बयालीस एक तिरालीस हो जाएगा, तिरालीस और पाँच कितना हो जाएगा अड़तालीस, अड़तालीस और आर का मतलब होता है अट्ठारह यानी कि छाछठ हो गया। क्लियर है। इसी तरह लंग्स को जोड़ेंगे तो लंग्स को जोड़ लीजिए भाई, बारह है फिर इक्कीस है, देखिए पहले बारह है, इसका मतलब इक्कीस है, फिर आपका एन का मतलब कितना हो चौदह, फिर आपका ये सात, फिर उन्नीस, यानी कि बारह और सात उन्नीस दूना अड़तीस, अड़तीस और इक्कीस और चौदह यानी कि सेवेंटी थ्री हो गया, ये आपका सेवेंटी थ्री आ गया। और इसी तरह टीथ को ऐड कर लीजिए, टीथ में ऐड करेंगे देखिए आपका बीस और बीस और पाँच और पाँच यानी कि बीस बीस चालीस दस पचास और एच का मतलब अट्ठावन। तो यहाँ पर आप देख के बता सकते हो सबसे ज़्यादा किस में आ रहा है भाई, तिहत्तर वाले में आ रहा है ना, एल यू एन जी एस, यानी कि यहाँ पर वैसे भी सबसे बड़ा यू था, तो हम लोग इसका जवाब जो है दे सकते हैं ऑप्शन नंबर जो इसका लंग्स यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये यहाँ पर करना था, तो ये आपके ऊपर है कि आप कितनी तेज़ी से या कौन सा तर्क लगा करके इसको आसानी से कर सकते हो। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा कि एक घड़ी साढ़े चार बजे का समय दिखा रही है, यदि मिनट की सुई पूर्व दिशा की ओर है तो घंटे की सुई की दिशा क्या होगी। अब देखिए साढ़े चार कैसे बजता है, ऐसे समझो भाई, ये मान लो आपकी घड़ी है, घड़ी है ना, साढ़े चार बजने का मतलब क्या है भाई कि साढ़े चार यानी कि चार बजकर तीस मिनट, यानी कि जो छोड़ी छोटी वाली सुई होगी वो यहाँ पर होगी और बड़ी वाली सुई जो होगी वो चार पर होगी। ये तो हो गया चार, ये आपका छः, बीच में कहीं पाँच होता है, ये तो हो गया ना। अब क्या कह रहा है कि साढ़े चार बजे का समय दिखा रही है यदि मिनट की सुई, अब देखो मिनट की सुई यहाँ पर क्या है भाई, यदि मिनट की सुई आपकी है पूर्व दिशा में है, यानी कि मिनट वाली सुई कौन सी होती है सर, ये बड़ी वाली सुई, ये मिनट वाली सुई आपकी कौन सी है साढ़े चार, माफ़ कीजिएगा, बड़ी वाली मिनट की सुई आपकी ये वाली होती है, छः वाली सुई होती है। तो मिनट की सुई आपकी क्या दिखा रही है, पूर्व दिशा दिखा दिखा रही है, ये पूरब दिशा दिखा रही है। अगर नीचे देखिए पूरब हो गया तो ये आपका क्या हो जाएगा, ऊपर पश्चिम हो जाएगा, ये पूरब ये पश्चिम। अगर ये पूरब हो गया और ये पश्चिम हो गया तो बताओ उत्तर कौन सा होगा, ये आपका उत्तर हो जाएगा, ये आपका दक्षिण हो जाएगा, यही तो हो जाएगा ना। तो इसके बीच में आपका ये वाली सुई है तो क्या हो जाएगा, ये देखिए पूरब और आपका ये हो गया आ, उत्तर, तो उत्तर पूरब के देखिए उत्तर और पूरब के बीच में ही तो आ रहा है ना, तो यहाँ पर आराम से बता सकते हैं कि ऑप्शन नंबर जो इसका सी है उत्तर पूर्व, ये यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि आपको बस थोड़ा सा दिमाग लगाना होता है यार, दिमाग तो हर जगह लगाना होता है, हिंदी इंग्लिश मैथ कुछ भी हो दिमाग लगाओ और आपका आंसर आपके सामने होगा।
अगला क्वेश्चन ध्यान देखिएगा, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको वेन डायग्राम के माध्यम से शायद लगा सकते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अड़तीस छात्रों की एक कक्षा में अट्ठारह छात्र क्रिकेट पसंद करते हैं, बीस छात्र फुटबॉल पसंद करते हैं और पंद्रह छात्र जो है चेस पसंद करते हैं। तो पहले तो भाई वेन डायग्राम से अगर लगाना है तो कैसे लगाओगे, तो पहले तीन तो भाई आप बना लो क्या, जैसे आप लोग गोला जिसको बोलते हैं, तीन गोला बना लो। अभी जो उसमें कह रहा है उसी को भरते चले जाओ। तो इसको हम मान लेते हैं आपका ये, ये और ये। चलो क्रिकेट हो गया। क्रिकेट कितने पसंद करते हैं भाई, अट्ठारह, तो अट्ठारह से इसको दिखा दे रहे हैं। इसके अलावा बीस छात्र फुटबॉल पसंद करते हैं, तो ये बीस हो गया। इसके बाद पंद्रह चेस, यानी कि यहाँ पर पंद्रह आ गया। अब इसमें से देखिए ध्यान से क्या क्या है कि आठ छात्र क्रिकेट और आठ छात्र जो है क्रिकेट और चेस दोनों पसंद करते हैं। अब देखिए आठ छात्र ऐसे हैं जो क्रिकेट और चेस दोनों पसंद करते हैं, यानी कि क्रिकेट और चेस, देखिए ये क्रिकेट है ये चेस है, अट्ठारह और पंद्रह क्रिकेट चेस है ना, यानी कि ये जो बीच वाला भाग है जहाँ पर मैंने अभी डबल लाइन किया है, ये आपका जो देखिए ध्यान से, ये आपका जो है ये क्रिकेट और फुटबॉल दोनों पसंद करने वाले हैं। इस पूरे का मान आठ है, लेकिन यहाँ पर देखिए कह रहा है तीन फुटबॉल पसंद करते हैं, यानी कि जो ये बीच वाला भाग है जहाँ पर मैंने डॉट रखा है वो तीन वाला, ये आपका भाग क्या हो जाएगा, तीन फुटबॉल पसंद करते हैं। क्लियर है। सात छात्र ऐसे हैं जो क्रिकेट पसंद करते हैं और छः छात्र ऐसे हैं जो केवल चेस पसंद करते हैं। केवल और केवल चेस पसंद करने वाले कितने छात्र हैं, यहाँ पर छः हो गया केवल चेस, और सात छात्र केवल क्रिकेट पसंद, यानी कि यहाँ पर सात आ जाएगा। क्लियर है। अब यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर तीन है तो यहाँ पर कितना होगा, पाँच हो जाएगा। ये चीज़ क्लियर है ना, पाँच और यहाँ पर तीन, जहाँ पर मैंने डॉट रखा है उसको मान लो यहाँ पर तीन है, तीन डॉट रखा है। इसके बाद यहाँ का मान निकालना कैसे निकालेंगे, कह रहा है कितने छात्र केवल फुटबॉल पसंद करते हैं। अब ऐसे समझो भाई कि मुझे पता है कि ये पूरा मान कितना है, अट्ठारह मान है। अब देखो सात पाँच बारह तीन पंद्रह, यानी कि यहाँ पर तीन कर दो तो आपका अट्ठारह आ जाएगा, तो ये पूरा मान अट्ठारह हो गया ना। इसके अलावा यहाँ पर इस पूरे का मान कितना है, देखिए इस पूरे का मान जो है आपका कितना है, पंद्रह है, यानी कि छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और यहाँ पर तीन है, ग्यारह और तीन कितना होगा चौदह, चौदह और एक यहाँ पर क्या हो जाएगा पंद्रह हो गया। अब बचा ये वाला भाग, कितना करना भाई यहाँ पर बीस भरना है, यानी कि तीन एक चार, चार में हम कितना जोड़ दे बीस आ जाएगा भाई, तीन एक चार, यहाँ पर बीच में तीन भी तो ना, तीन एक चार तीन सात, और सात में कितना जोड़ दे आपका बीस आ जाएगा, तेरह जोड़ देंगे तो यहाँ पर इसका मान कितना आ गया तेरह। तो यहाँ पर तेरह ऐसे छात्र हैं जो केवल और केवल फुटबॉल पसंद करते हैं ना। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को लगाना था। तो I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आया तो एक बार रिपीट करके जरूर देखना, आपको वहाँ से क्लियर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देखो क्या कह रहा है कि एक मशीन जो एक फीते को 10 मीटर के टुकड़ों में काटती है, उसे एक बार काटने में छः सेकंड लगता है, उसे तीन मीटर लंबा फीता पूरी तरह से पूरी तरह से टुकड़ों में काटने में कितना समय लगेगा। अब जब भी इस तरह क्वेश्चन आता है ना तो थोड़ा सा लोग गलती करके आ जाते हैं। अभी मैं आपको समझा देता हूँ। देखो एक मशीन है जो कि दस मीटर के टुकड़ों को काटती है और छः सेकंड लगते हैं। यानी कि आप ऐसे समझो कि मशीन मशीन द्वारा काटे गए कुल टुकड़ों की संख्या कैसे निकालेंगे। भाई 10 मीटर के टुकड़ों में काटती हो, तीन किलोमीटर लंबा फीता है, यानी कि सिंपल सा फंडा है, तीन किलोमीटर यानी कि तीन हज़ार मीटर, तीन हज़ार मीटर है ना, और बटे दस मीटर के टुकड़ों में काट रहे हैं, यानी कि दस, एक जीरो जीरो कट गया, यानी कि टोटल तीन सौ टुकड़े जो हैं उसको काटने हैं। अब तीन सौ टुकड़ों काटने में देखो कह रहा है कि एक बार काटने में छः सेकंड लगता है। भाई एक बार काटने में छः सेकंड लगता है ना, तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि एक टुकड़ा काटने में छः सेकंड लगा। लेकिन एक बात समझो कि पूरे तीन सौ टुकड़े हमें नहीं काटने हैं। क्यों भाई तीन सौ टुकड़े हमें नहीं काटने हैं? इसलिए क्योंकि भाई आप ऐसे समझो कि मान लो ऐसे एक ये लंबा फीता है, यानी कि एक टुकड़ा काटा, दो टुकड़ा काटा, तीसरा टुकड़ा अब तो अपने आप आ जाता है ना, यानी कि अगर तीन टुकड़ों में काटना है तो हमें सिर्फ दो बार काटना पड़ेगा, समझ गए ना। चार टुकड़ों में काटना है तो हमें सिर्फ तीन बार काटना पड़ेगा। तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, हमें तीन सौ टुकड़े काटने हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, दो सौ निन्यानवे बार काटना पड़ेगा। तो दो सौ निन्यानवे बार टुकड़े अगर काटेंगे तो कितना सेकंड लगेगा भाई, छः गुणे कितना हो जाएगा, दो सौ निन्यानवे, और इनका गुणा कर दो कितना आ जाएगा, सत्रह सौ चौरानवे सेकंड आ जाएगा। क्लियर सर? तो एक टुकड़ा काटने में छः सेकंड लग रहा था, तो दो सौ निन्यानवे टुकड़े काटने में सत्रह सौ चौरानवे सेकंड लगेंगे। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। और आधे लोग तो डी वाला ऑप्शन लगा के आ जाएंगे क्योंकि उनको तीन सौ टुकड़ा मिल गया है। तो ये चीज़ थोड़ा सा आपको नहीं करना है, इन सब चीज़ों का ध्यान में रखना है। क्लियर है? चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन ध्यान देखिए क्या कह रहा है, छः व्यक्ति हैं A B C D E F, तीन व्यक्ति प्रति पंक्ति के अनुसार से दो पंक्तियों में बैठे हैं, दो पंक्तियों में बैठे हैं A B C D E F. तो दो व्यक्ति पंक्ति यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः। अब देखो कैसे बिठाना है इनको। कह रहा है कि ई किसी भी पंक्ति के अंत में नहीं है, यानी कि ई जो होगा या तो यहाँ पर होगा या तो यहाँ पर होगा। चलो ठीक है, इसके चलो कहीं एक जहाँ बिठा दो भी क्लियर हो जाएगा। ई को हमने मान लो यहाँ पे बिठा दिया। अब यहाँ पर कह रहा है ई को यहाँ बिठा दिया, कह रहा है ई डी और डी जो है एफ के बाईं ओर है, जो डी है वो एफ के बाईं ओर है। चलो ठीक है भाई, डी एफ के बाईं ओर है। फिर कह रहा है कि सी ई का पड़ोसी है, सी जो है ई का पड़ोसी है, यानी कि सी ई का पड़ोसी है। तो चलो सी को हम यहाँ बिठा देते हैं, अभी क्लियर हो जाएगा। फिर कह रहा है सी ई का पड़ोसी और डी के विकर्णवत है, यानी कि डी के विकर्णवत है, तो डी हम यहाँ पर बिठाएंगे। भाई डी के विकर्णवत यही तो हो गया ना, डी के विकर्णवत है। बी जो है एफ का पड़ोसी है, बी जो है एफ का पड़ोसी है, यानी कि अगर हम बी एफ का पड़ोसी है, चलो ठीक है, डी एफ के बाई ओर है। देखो डी जो है एफ के बाई ओर है, यानी कि एफ जो हो सकता है आपका यहाँ भी हो सकता है और यहाँ भी हो सकता है। एक बात तो ये क्लियर है ना, बी के सम्मुख कौन बैठा है ये आपको बताना है। तो दो तीन चीज़ें अभी यहाँ पर क्लियर नहीं हुई, अभी आप, आपको एक बार फिर से पढ़ोगे तो क्लियर हो जाएगा। डी एफ के बाई ओर है, चलो ठीक है। ई किसी भी पंक्ति के अंत में नहीं है, यानी कि आपका हमने बीच में बिठा दिया।
ई बीच में हो गया। उसके बाद कह रहा है कि डी एफ के बाईं ओर है, यानी कि डी जो है एफ के बाईं ओर है, तो एफ को हम कहाँ बैठा सकते हैं, एफ को यहाँ भी बैठा सकते हैं, यहाँ भी बैठा सकते हैं, क्योंकि बाईं ओर तो यही हो गया ना, बाईं ओर। चलो ठीक है, ये भी क्लियर है। उसके बाद सी ई का पड़ोसी है, सी ई का पड़ोसी है, डी के भी कर्णवत है और बी एफ का पड़ोसी है। जो बी है वो एफ का पड़ोसी है, तो बी और एफ का पड़ोसी है अगर, तो यहाँ पर देखा जाए तो बी यहाँ पर हो सकता है, एफ यहाँ पर हो सकता है, यही तो हो जाएगा ना। बी जो है एफ का पड़ोसी हो गया। इसके अलावा यहाँ पर कह रहा है बचा है ए, तो ए यहाँ पर एक प्लेस बचा है, यहाँ पर भी ढाल देंगे। और यहाँ पर एक चीज़ कह रहा था डी एफ के बाईं ओर है, जो डी है एफ के बाईं ओर है, एक तो क्लियर हो गया ना। तो यहाँ पर कह रहा है कि बी के सामने कौन बैठा है, देखो बी के सम्मुख कौन है, बी के सम्मुख आपका क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा ना। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, तो ये करना था यहाँ पर। तो बस आपको क्वेश्चंस की लैंग्वेज पे ध्यान देना है और जैसे जैसे कह रहा है वैसे वैसे आपको बिठा देना है। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे कह रहा है कि लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। ये तो बहुत आसान है, देखने से आप बता सकते हो। एक सौ उनहत्तर है, एक छः सौ पच्चीस है, बारह सौ छियानवे है, यानी कि ये भाई तेरह का वर्ग है, ये आपका किसका वर्ग है, ये चौंसठ, ये आपका पाँच पच्चीस का वर्ग है। इसके अलावा ये आपका कितना है, बारह सौ छियानवे की बात करते हैं तो ये छत्तीस का वर्ग है। फटाफट लिख दो सबको, अभी आपका क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर देखो ये आठ है, ये आपका कितना है नौ है, और ये आपका कितना है, चलिए ठीक है आठ नौ और तेरह, आठ नौ और तेरह जोड़ो आपका तीस आ गया, क्लियर है ना। तो वही सेम चीज़ यहाँ पर पच्चीस है और यहाँ पर कितना है, ये उनचास है आपका सात का वर्ग। पच्चीस और सात में पच्चीस और सात कितना होता है सर, पच्चीस और सात होता है सात पाँच बारह बत्तीस, बत्तीस में हम लोग कितना जोड़ दिया आपका पचास हज़ार, तो बत्तीस में हम लोग जोड़ेंगे कितना अट्ठारह, तो अट्ठारह अगर जोड़ने में पचास आ रहा है तो अट्ठारह का वर्ग आपका आंसर हो जाएगा। तो अट्ठारह का वर्ग कितना हो जाएगा आपका तीन सौ चौबीस हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है तीन सौ चौबीस, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसी तरह दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर ध्यान से देखिए, कह रहा है यदि वर्षा को जल कहा जाता है, जल को सड़क कहा जाता है, तो यहाँ पर बेसिकली आपको निकालना है कि हवाई जहाज़ कहाँ उड़ता है। आपको पता है भाई हवाई जहाज़ कहाँ उड़ता है, आकाश में। तो देखो आकाश को क्या कहा गया है, आकाश को समुद्र कहा गया है। तो यहाँ पर सीधे आपका आंसर जो है बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पूरा पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, जो आपसे पूछा गया वो आपको यहाँ पर लगा देना है। क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि एक चिड़ियाघर में खरगोश और कबूतर है, यदि सिरों को गिना जाए तो दो सौ है और टांगों को गिना जाए तो पाँच सौ अस्सी है, तो कबूतरों की संख्या कितनी है। देखो मैंने आपको बताया था ना बहुत सारे मेथड होते हैं इस क्वेश्चन को लगाने के, तो कबूतरों की संख्या निकालनी है ना। अब एक बात बताओ ध्यान से, ऑप्शन मेथड से भी लगा सकते हो इस क्वेश्चन को, आपके लिए आसान हो जाएगा, या आप मेथड जो आप जो लगाना चाहो तो लगा सकते हो। कैसे लगाना है ऑप्शन मेथड से देखेंगे। खरगोश है कबूतर है, कबूतरों की संख्या आप देखिए यदि सिरों को गिना जाए तो दो सौ है। अब एक बात बताओ भाई, खरगोश और कबूतर एक एक तो सिर होते हैं ना, यानी कि मान लो अगर आपको हम मान लेते हैं कि आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट होगा, मान लेते हैं ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है नब्बे, अगर नब्बे कबूतर हैं तो कितने खरगोश होंगे भाई, एक सौ दस खरगोश होंगे, होने होंगे ना। अगर नब्बे कबूतर एक सौ दस खरगोश, तो कह रहा है टांगों को गिना जाता है तो पाँच सौ अस्सी है, तो कई इनसे पाँच सौ अस्सी अगर आता है तो आपका आंसर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। तो देखो भाई अगर हमने कबूतर 90 है तो 90 कबूतर, एक कबूतर के दो टांग यानी कि 180 और एक खरगोश के चार टांग यानी कि चार से गुणा कर दो 440, तो 440 180 जोड़े में क्या 580 आएगा? जोड़ो भाई, जीरो आठ और चार बारह और दो चार एक पाँच एक छः आ जाएगा, 620 आ रहा है, यानी कि पहला ऑप्शन तो भैया गलत हो गया, पहला ऑप्शन नहीं हो सकता है। क्लियर है? चलिए अब इसी तरह देख लेते हैं, 110 उठा लेते हैं, उसी का उल्टा उठा लो भाई। 110 कबूतर हैं तो अगर 110 कबूतर है तो कितने खरगोश होंगे? 90 खरगोश होंगे। अब 110 कबूतर 90 खरगोश यानी कि 110 का दूना करो, क्योंकि दो का टांग होती है तो 220 और 90 के हिसाब से देखा जाए तो चार टांग होती है तो 360, नब्बे गुणे चार तीन सौ साठ, इन सबको जोड़ो तो देखिए जीरो छः और दो आठ, पाँच और तीन आ, तीन और दो पाँच, पाँच सौ अस्सी, और यहाँ पर टांगों को गिनने पे पाँच सौ अस्सी देखिए आ भी तो रहा है। तो यहाँ पर देखा जाए तो हम लोग ऑप्शन नंबर जो इसका सी है 110 वो यहाँ पर करेक्ट कर देंगे। इसी तरह आप लोग बी और डी मानते तब भी आपका आंसर नहीं आता, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन सी मानने पे ही आपका आंसर जो है एग्जैक्ट रूप में आता। तो यहाँ पर ऑप्शन जो इसका सी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया दोस्तों? चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रश्न चिन्ह के स्थान पर समुचित संख्या ज्ञात कीजिए। चार है, नौ है, सोलह है, क्वेश्चन मार्क है, फिर छत्तीस है। भाई दो का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का वर्ग, फिर आपका कितना आएगा? पाँच का वर्ग, और पाँच का वर्ग कितना होता है? पच्चीस। भाई ये दो का वर्ग है, तीन का वर्ग है, चार का वर्ग है, आपका पाँच का वर्ग यानी कि पच्चीस आ गया। इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया दोस्तों? आते हैं अगले क्वेश्चन पर, ध्यान से देखिए, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर समुचित संख्या है तो हो गया भाई। अगला क्वेश्चन है कि पता लगाएं कि भाई यहाँ पर जो यक्ष है उसमें पता लगाए कि विकल्पों में से दिए गए निम्नलिखित में से कौन सा चित्र टुकड़ों से बनाया जा सकता है। तो भाई ये आपको बनाना है, ये चीज़ आपको बनाना है और किसका मदद से आप बना सकते हो। तो देखो यहाँ पर एक छोटा सा पहले त्रिभुज है, यानी कि ये भाग है, और सॉरी इसका भाग ये यानी कि ये इस तरह से भाग है, ये आपका इस तरह से समकोण त्रिभुज है। और समकोण त्रिभुज देखा जाए तो ऑप्शन नंबर किस में मिल रहा है सर? ऑप्शन नंबर ए में ही सिर्फ है और कहीं समकोण त्रिभुज कहीं दिख रहा है, डी में भी नहीं है, सी में भी नहीं है, बी में भी नहीं है। तो यहाँ पर देखा जाए भाई किससे बनाया जा सकता है, तो ऑप्शन नंबर ए, अगर आप इसको देखो, ये वाला भाग देखो, ये वाला भाग देखो, तो ये वाला भाग भी यहाँ पर देखो देखने को मिल जाएगा। ये है आपका ये चीज़, ये देखो मिल गया ना। इसके बाद आपका ये चीज़ भाग पूछा गया, ये वाला भाग पूछा गया, तो यहाँ पर देखो कैसे निकालोगे, ये वाला भाग भी निकाल दोगे। यहाँ पर देखो ये चीज़ है ना आपका, ये है, तो ये कैसे निकलेगा सर? तो देखो यहाँ पर कहीं ना कहीं तो आपका छुपा ही होगा, क्योंकि जब ये सारी चीज़ें मिल गई तो वो भी मिल जाएंगी। तो देखो ध्यान से, ये चीज़ यहाँ पर मिला मिल जाएगा आपको, ये यहाँ पर है, मिल गया ना सर। तो ये आपका ऑप्शन नंबर जो ए है, इसकी मदद से हम लोग एक्स वाले भाग को बना सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है या एक्स वाले भाग से ये चीज़ बनाया जा सकता है और सारे यहाँ पर नहीं बना सकते, तो ऑप्शन जो इसका ए है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, कह रहा है कि इस प्रश्न में एक शब्द तथा उसके चार विकल्प दिए गए हैं। चार विकल्पों में से केवल एक ही विकल्प ऐसा है जो दिए गए शब्दों या अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता है, उस विकल्प को चुनिए।
तो देखिए सिंपल सा है भाई, इंटर को देखो बना सकते हो कि नहीं बना सकते हो, आई ई है, एन है, टी है, ई है, आर बना सकते हो। इंटेंशन देखिए, दो इंटेंशन की बात करते हैं अगर यहाँ पर, तो इंटेंशन भी देखिए I N T E N, I N T E N है और टी I O N आपका आखिरी में ही है और ये भी आपको बन सकता है। इसी तरह इन्वेंशन की बात करते हैं तो I N तो है ही, वी ई यहाँ पर देखो I N V E और उसके बाद एन टी I O N आपका लास्ट में है, एन टी I O N बन सकता है, यानी कि आपका जो लास्ट एंटरटेन नहीं बनेगा, पर देख लो कैसे नहीं बनेगा। ई है, एन है, टी ई आर देखो टी आर मिल गया, E N T R T A I N देखो टी, अब यहाँ पर ए तो है ही नहीं कोई भी ना, देखो यहाँ पर कहीं ए है नहीं है ना, तो यहाँ पर लेकिन ए आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो नहीं बनाया जा सकता है। क्लियर है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर क्या कह रहा है देखो ध्यान से, ये क्वेश्चन आ गया एक आपका कथन निष्कर्ष वाला। सभी पानी जहाज हवाई जहाज हैं, यानी कि सभी पानी जहाज आपके हवाई जहाज हैं। क्लियर है। इसके बाद कह रहा है कि सभी बसें पानी जहाज हैं, सभी बसें पानी जहाज, यानी कि बस सबसे अंदर आ गया ना, तो ये आपका बस हो गया, तो सबसे अंदर बस, उसके ऊपर आपका पानी जहाज, उसके ऊपर हवाई जहाज। तो आप याद रखोगे ना, ये नीचे वाला बस है, यानी कि बस ऐसे लिख दे रहा हूँ, बस, उसके ऊपर आपका पानी जहाज, उसके ऊपर हवाई जहाज, ऐसे याद रखना। तो कह रहा है सभी बस जो पानी जहाज हैं, सभी बस जो कि पानी जहाज है वो आवश्यक रूप से हवाई जहाज होंगे। तो यहाँ पर देखा जाए तो बिल्कुल सही बात है भाई, अगर सभी बस पानी जहाज है तो आपका आवश्यक रूप से हवाई जहाज भी होगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका निष्कर्ष एक है तो निकल रहा है। अब थोड़ी बहुत मोटर गाड़ियाँ पानी जहाज है, भाई मोटर गाड़ियाँ यहाँ पर कहीं है ही नहीं, बस की बात हो रही है ना, मोटर गाड़ी की बात थोड़ी ना हो रही है, तो निष्कर्ष तो आपका नहीं निकलेगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका फर्स्ट है, यदि केवल निष्कर्ष एक पालन करता है, ऑप्शन जो इसका फर्स्ट है यदि नहीं है केवल निष्कर्ष एक पालन करता है, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है। आते हैं अगले क्वेश्चन पर, ध्यान से देखिए, कह रहा है कि यहाँ पर भी कुछ इसी तरह का क्वेश्चन है। इस प्रश्न में कथन के बाद धारणा संख्या एक व दो सब कुछ दी गई है। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न मैं पढ़ के आपको दिखाता हूँ, पूरा क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। क्या कह रहा है भाई, ध्यान से देखिए कि निर्देशक के निर्देशक के एक लिखित आश्वासन देने के बाद की कहानी ने कि, किसी भी ऐसी ऐतिहासिक तथ्यों को विकृत नहीं किया था, फिल्म रिलीज हुई थी। ये आपका कथन है। कथन ध्यान से फिर से एक बार समझ लो क्या ना क्या चाह रहा है कि निर्देशक जो है उसके एक लिखित आश्वासन, यानी कि उसने उसने एक लिखित आश्वासन दे दिया, उसके बाद की जो कहानी है उसने किसी भी ऐतिहासिक तथ्य को विकृत नहीं किया था और फिल्म जो है रिलीज हुई थी। ये कथन है। धारणा क्या है कि फिल्म कुछ ऐतिहास ऐतिहासिक तथ्यों पर आधारित है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो जो ऑप्शन नंबर एक है वो तो निहित है, क्योंकि फिल्म जो है ऐतिहासिक तथ्यों पर आधारित, तभी तो ऐसा कोई लिखित आश्वासन दिया गया कि किसी भी ऐतिहासिक तथ्य को विकृत नहीं किया जाएगा। अगला है किसी विशेष समुदाय से जुड़े नेताओं ने रिलीज होने वाली फिल्म का विरोध किया, तो ऐसा कोई यहाँ पर कथन में ऐसी कोई चीज़ कहीं नहीं जा रही है तो हम लोग उसको धारणा में निहित भी नहीं करेंगे। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन जो इसका केवल धारणा एक जो है वो निहित है, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों? आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन ध्यान देखिए क्या कह रहा है कि एक आदमी के पास, देखिए थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है पर अच्छे से लगाना है। कह रहा है एक आदमी के पास दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये के कुछ पैसे हैं। अब दस रुपये के नोटों की संख्या बीस रुपये के नोटों की संख्या से बीस अधिक है। अब देखो दस रुपये के नोटों की संख्या बीस रुपये के नोटों की संख्या से दस अधिक है, चलो ठीक है मान लिया। और पचास रुपये के नोटों की संख्या से पचास अधिक है, तो यानी कि पचास के नोट हम मान लें कितना है भाई आपका, यक्स है। तो पचास के नोट अगर यक्स हैं तो दस रुपये के नोटों की संख्या कितनी होगी, दस रुपये के नोटों की संख्या कितनी हो जाएगी भाई, यक्स प्लस पचास हो जाएगी। कैसे होगी भाई, क्योंकि दस रुपये के नोटों की संख्या अभी चलो ठीक है बीस वाले के मान लो, बीस वाले का निकालो अभी, अभी बीस वाले से क्लियर हो जाएगा। देखिए दस रुपये के और बीस रुपये पचास रुपये के नोट है, दस रुपये के नोटों की संख्या बीस रुपये के नोटों की संख्या से बीस अधिक है, बीस रुपये दस रुपये के नोटों की संख्या जो है बीस रुपये के नोटों की संख्या से बीस अधिक है और पचास रुपये के नोटों की संख्या से पचास अधिक है, यानी कि पचास रुपये के नोटों की संख्या से पचास अधिक हो गया, हमने यहाँ पर कह दिया ना। अब बीस रुपये के नोटों की संख्या कैसे निकालेंगे, अब एक चीज़ समझो कि जो दस रुपये के नोट थे वो बीस के नोट से बीस अधिक थे, यानी कि बीस के जो नोट होंगे वो दस के नोट से कितने कम होंगे, बीस कम ही तो हो जाएंगे ना। तो ये एक्स प्लस कितना आ गया, बीस कम कर दो तीस आ गया। तो ये पचास के नोट, दस के नोट और बीस के नोट हो गए। यहाँ तक क्लियर है? मैंने एक बार एक चीज़ बस थोड़ा सा उल्टा करके यहाँ पर लिख दिया है, उसको आपको समझना है, ये चीज़ क्लियर है ना। अब यहाँ पर कह रहा है कि व्यक्ति के पास कुल कितनी धनराशि अगर आपको निकालना है तो कैसे निकालोगे, किस कथन की आवश्यकता पड़ेगी। तो यहाँ पर पहला देखिए ध्यान से कह रहा है कि बीस रुपये के नोट की संख्या पचास रुपये के नोट, बीस रुपये के नोट की संख्या पचास रुपये के नोट की संख्या से तीस अधिक है। अब देखो पहले कथन की बात करते हैं तो बीस रुपये की नोट की संख्या जो है पचास रुपये की नोट की संख्या से तीस अधिक है, ये तो हमारा प्रश्न से ही पता चल गया था, तो इसकी तो हमें ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। दूसरा कह रहा है कि पचास रुपये के नोट की संख्या बीस रुपये के नोट की संख्या से तीस कम है। भाई पचास रुपये की नोट संख्या बीस रुपये की नोट संख्या से तीस कम है, ये तो हमारा प्रश्न से ही पता चल गया, तो इसको भी जरूरत नहीं है। अगला कह रहा है कि दस रुपये के नोट की संख्या सबसे अधिक है, दस रुपये की नोट संख्या यहाँ पर देखने से पता चल रहा है सबसे अधिक है, और पचास रुपये की नोट संख्या सबसे कम है, यहाँ पर देखने से पता चल रहा है, तो भाई ये भी हमको प्रश्न से मिल गया। अब यहाँ पर कह रहा है डी वाला ऑप्शन कि सभी मूल्य के नोट की संख्या दो सौ है, तो इस ऑप्शन की मदद से हम लोग देखो निकाल सकते हैं कि भैया कुल कितनी धनराशि थी, तो ऑप्शन नंबर जो डी है यहाँ से निकाल सकते हैं। अब निकाल के भी आपको दिखा देता हूँ, वैसे पूछा नहीं गया है निकाल कैसे निकालना है, बट मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। कुल संख्या कितनी दी है, दो सौ दी है, यानी कि इनको जोड़ो यक्स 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 कितना हो जाएगा आपका तीन यक्स और प्लस पचास और तीस कितना हो जाएगा अस्सी, ये बराबर कितना आपका दो सौ है।
अगर x का मान निकालेंगे तो यहाँ पर 200 में से 80 घटाओगे कितना आ जाएगा, 120, 120 का बट्टे तीन कर दो कितना आ जाएगा आपका, 40 आ जाएगा। तो भैया x का मान कितना आ गया, 40 आ गया, यानी कि 50 रुपये के नोटों की संख्या 40 है, तो 40 पंचे कितना हो गया, 200 हो गया। इसी तरह 10 रुपये के नोटों की संख्या 40 50 90, 90 यानी कि 900 हो गया। यहाँ पर 10 रुपये के हिसाब से 900 रुपये आ गए। और 20 रुपये के नोटों की संख्या 40 30 70, 70 और दूना कितना हो जाएगा, 70, भाई 70 दूना कितना हो जाएगा, 1400, यानी कि 1400 हो गया। तो कुल नोटों की संख्या कितनी हो जाएगी, 1400, 900 और 200, और 14 और 9 और 2 जोड़ोगे तो आपका 4300 आ जाएगा, सॉरी यहाँ पर 2000 होगा सर, क्योंकि 50 रुपये के चालीस नौ, चालीस रुपये गुणे पचास हो जाएगा ना, तो 2000 होगा। तो 2000 900 और 1400 यानी कि 4300, तो 4300 यहाँ पर आंसर आएगा, जो कि आपका पूछा नहीं गया है, बट यहाँ पर मैं आपको निकाल के बता देता हूँ। मान लो इन फ्यूचर कभी इस तरह क्वेश्चन आता है तो आप निकाल ले जाओ, क्लियर है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो इसका डी है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान देखिए, यहाँ पर क्या कह रहा है आ, कि वही सेम तरह का क्वेश्चन है। तीन व्यक्ति हैं, ए बी सी की आयु का अनुपात दिया गया है, पाँच अनुपात चार अनुपात तीन के अनुपात में है। ए सबसे बड़ा व्यक्ति है जबकि सी सबसे छोटा व्यक्ति है, तो सी की आयु क्या है। अब देखो भाई, ए सबसे बड़ा व्यक्ति है, बी सबसे छोटा व्यक्ति है, और जबकि सी सबसे छोटा व्यक्ति है, तो क्या आयु है कैसे निकालेंगे। तो मुझे पता है अभी पाँच अनुपात चार अनुपात तीन है। चलो अब यहाँ पर किस ऑप्शन की आवश्यकता पड़ेगी, ए और बी की आयु में अंतर जो है बी और सी की आयु के अंतर के बराबर है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट भाई देखो, ए और बी की आयु में अंतर देखो पाँच में से चार गए एक, और बी और सी की आयु का अंतर चार में तीन गए एक। तो भाई हमको ऑप्शन से ही पता चल रहा है, क्वेश्चन से ही, तो इसकी जरूरत तो है नहीं। अब बी ऑप्शन कह रहा है कि तीन व्यक्तियों के कुल आयु का मान सौ वर्ष से कम। भाई अंदाजा से यहाँ पर नहीं निकाल पाओगे, अगर आपको सी का आयु ज्ञात करना है तो अंदाजे से तो नहीं निकाल सकते हो, तो ये भी गलत हो गया। अब अगला कह रहा है कि ए सी से सोलह वर्ष बड़ा है, तो यहाँ पर जो ए है यानी कि ये पाँच एक्स जो है सी यानी कि तीन एक्स से कितना बड़ा है, तीन एक्स से सोलह बड़ा है। तो यहाँ से देखिए निकाला जा सकता है, सोलह तीन एक्स इधर लेकर के आओ तो दो एक्स बराबर कितना आ जाएगा सोलह, यानी कि एक्स का मान कितना आ जाएगा दो अठे सोलह। अगर एक्स का मान आठ आ गया तो सी का मान आठ तिया कितना हो जाएगा चौबीस। तो हम लोग ऑप्शन नंबर सी की मदद से निकाल सकते हैं भैया सी की एज कितनी है, चौबीस वर्ष है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया दोस्तों? चलिए अगर समझ में आ गया तो बढ़ते हैं एक और क्वेश्चन की तरफ। अभी देखिए बहुत सारे क्वेश्चन हैं तो थोड़ा टाइम तो लगेगा ही ना। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक व्यक्ति 16 मीटर दक्षिण की ओर जाकर बाईं ओर मुड़ जाता है। अब दक्षिण पूरब पश्चिम सबको पता है ना, तो 16 मीटर दक्षिण की ओर जाकर के, चलो भाई मान लो एक व्यक्ति यहाँ पर है, ये 16 मीटर दक्षिण की ओर गया, फिर बाईं ओर मुड़ गया, यानी कि घड़ी की विपरीत दिशा में, यानी कि ये 16 चला और ये बाईं ओर मुड़ गया, उसके बाद 5 मीटर चलता है, ये 5 मीटर चला।
उसके बाद कह रहा है वो उत्तर की ओर मुड़ जाता है, उत्तर यानी कि ऊपर की ओर मुड़ जाता है और सात मीटर चलता है। चलो यहाँ पर भाई सात मीटर चल गया। उसके बाद फिर कह रहा है दाईं ओर मुड़ जाता है, यानी कि दाईं ओर मुड़ गया। देखो ऊपर जा रहा है तो दाईं आपका ये हो जाएगा ना, दाईं ओर मुड़ा आपका बारह चला। उसके बाद फिर कह रहा है कि उसके बाद वह फिर बाईं ओर, यानी कि बाईं ओर आपका मतलब हो जाएगा ऊपर चला और नौ मीटर चलता है। देखिए सात ये था यानी कि नौ ये आपका ये नौ हो गया, ये बराबर आ जाएगा। तो क्या कह रहा है कि इस समय वह चलने वाले स्थान से कितनी दूरी पर, यानी कि ये चलने वाला स्थान इससे कितनी दूरी पर है, तो ये दूरी कितनी हो जाएगी भाई, पाँच ये बारह ये बारह पाँच कितना हो गया आपका सत्रह हो जाएगा। तो आपका आंसर जो हो जाएगा सत्रह मीटर यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना? बताइए क्या कुछ भी टफ था इस क्वेश्चन में? आई होप कुछ भी टफ नहीं था। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि यदि छप्पन गुणे ग्यारह बराबर नौ, सैंतीस गुणे तेरह बराबर छः, बयालीस गुणे बारह बराबर तीन, सत्तासी गुणे सतहत्तर बराबर बताइए आपका क्या होगा। तो कैसे निकालना है, देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है भाई। छप्पन गुणे ग्यारह यानी कि यहाँ पर देखो छप्पन है यानी कि पाँच और छः कितना हो गया, ग्यारह हो गया, ग्यारह हो गया ना। और इसके अलावा यहाँ पर एक और एक कितना हो गया, दो, यानी कि ग्यारह माइनस दो कर दो आपका कितना आ गया, नौ आ गया। सात और तीन कितना हो गया, दस, तीन एक चार कितने हो गया, तीन और कितना हो गया चार, दस से चार घटा दो आपका कितना आ गया छः। वही सेम चीज़ यहाँ भी किया गया, चार दो छः, दो एक तीन घटा दो कितना आ गया आपका तीन आ गया। वही यहाँ भी कर दो आठ सात पंद्रह और माइनस सात सात चौदह, और पंद्रह में से चौदह घटा दो कितना आ जाएगा आपका एक आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है एक, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों? आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित को एक तार्किक क्रम में बिठालना है। तो बेसिकली यहाँ पर इसका जो ऑप्शन है यहाँ पर कट गया है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, तार्किक क्रम में बिठाने का मतलब क्या है कि जैसे यहाँ पर पहले ताला चाबी दरवाज़ा स्विच, तो सबसे पहले भैया ताला चाबी चाहिए हमको, फिर ताला खोलेंगे, उसके बाद दरवाज़ा खोलेंगे, फिर आपका स्विच खोलेंगे। तो आपका ये इस तरह से यहाँ पर बिठाना होता है। बट यहाँ पर ऑप्शन कट गए हैं तो इसको यहाँ पर क्वेश्चन को मिस कर देते, स्किप कर देते हैं। अगले मिलेगा मैं आपको करवा दूंगा, बट वैसे बहुत आसान होता है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि लुप्त संख्या ज्ञात करना है। अब देखो यहाँ पर इसमें से लुप्त संख्या कैसे ज्ञात करेंगे, सात है, आठ है, नौ है, दस, ग्यारह, बारह और नौ है। तो देखिए यहाँ पर क्या किया गया है, देखिए दस में से सात गया आपका कितना आ गया तीन, बारह में से नौ गया आपका कितना आ गया तीन, और ग्यारह में से आठ गया कितना आ गया तीन। इन तीन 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 को जोड़ो तो बीच वाली संख्या आपकी नौ आ गई। वही सेम चीज़ यहाँ पे करो, बारह में से पंद्रह से बारह गया तीन, सोलह में से तेरह गया तीन, और सत्रह में से चौदह गया तीन, और तीन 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 सबको जोड़ लो तो आपका कितना आ जाएगा नौ आ जाएगा। तो यहाँ पर भी आपका आंसर नंबर जो इसका डी है नौ, वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना? चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित श्रेणी के पचासवें पद तक का योगफल क्या होगा। अब देखो ध्यान से, इसमें पचासवें पद तक का योगफल निकालना है। तो प्रथम तीन पदों का योग देखो, प्रथम तीन पद के बाद सब कुछ रिपीट हो रहा है। यहाँ पर देखो ये उस तीन प्लस दो माइनस पाँच, तीन, अच्छा छोटा कर दो भाई, क्या हो गया तुम्हें। तो यहाँ पर देखो तीन प्लस दो माइनस पाँच, तीन प्लस दो माइनस पाँच, तीन प्लस दो माइनस पाँच, यानी कि प्रथम तीन पदों का योग कितना हो जाएगा, तीन दो पाँच में से पाँच किया जीरो, फिर आपका कितना आ जाएगा, फिर जीरो, यानी कि तीन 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 ऐसे जोड़ो तो कहाँ तक जाएगा, अड़तालीस पद तक। तो भाई योग आपका कितना हो गया जोड़ो, क्योंकि सोलह तीन अड़तालीस कट जाता ना पूरा पूरा, तो अड़तालीस पद तक का योग कितना आ गया आपका, जीरो आ गया। क्लियर है ना। बचा दो पद, आगे के जो दो पद बचे हैं तो अड़तालीस पद के बाद फिर से दो दो पद आएगा, तीन प्लस दो आएगा ना, और तीन और दो कितना होता है पाँच। तो यहाँ पर आंसर नंबर जो इसका फर्स्ट है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो थोड़ा सा लॉजिक लगाना था और लॉजिक से आपका आंसर देखिए कितना आसान हो गया। तो अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आया तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक तो बनता ही बनता है। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा टिपिकल है बट आपको जवाब देना ही पड़ेगा। टिपिकल क्या मतलब, इसमें से फिगर वाला आ गया है, बहुत आसान ही होता है, बहुत टफ नहीं है। तो यहाँ पर देखो कौन सी आकृति को पूरा करेगी, तो देखो ये सब चीज़ें तो है, तो यहाँ पर एक तो ये चीज़ आएगा आएगा, तो ये चीज़ किसमें नहीं आ रहा है, तो इसमें नहीं आ रहा, तो ये तो कट गया। और यहाँ पर एक ये एक्स्ट्रा डंडी निकाल दी है, यानी कि ये भी कट जाएगा। अब इन दोनों में चूज करना है कौन सा करेक्ट होगा। अब देखो ध्यान से, हमें यहाँ पर एक ऐसे चाहिए, चलो एक ऐसे सेम में सब में है। उसके बाद यहाँ पर देखो ध्यान से कंप्लीट अगर करना है तो यहाँ पर जो एग्जैक्ट करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए या बी। ए और बी में कुछ खास डिफरेंस है क्या? दोनों सेम लग रहे हैं देखने में मुझे, तो इसमें से कैसे हम चूज कर पाएंगे सर? भाई ए और बी में मुझे कोई डिफरेंस नहीं दिख रहा है। अगर आपको कोई लगता है तो बताइएगा, तो मेरे हिसाब से ए या बी किसी को भी टिक कर दो, आपका आंसर जो है वो हो जाएगा। बट आप लोग देख के बताइएगा, हो सकता है मेरी नज़रें धोखा खा रही हूँ, बट आप लोग कमेंट करके बताइएगा, शायद दोनों एक ही जैसे हैं। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपको आपके लिए है और इसका जवाब जो आपको कमेंट करके देना है, होमवर्क है आपका, और इस सभी का जवाब आप लोग को है कमेंट करके देना है। ये आपका आखिरी क्वेश्चन है। तो हो गया ना सर, आप कह रहे थे बहुत सारे क्वेश्चन कराओ एक साथ, तो बहुत सारे क्वेश्चन लेकर के आया हूँ और इसी तरह के वीडियोस आपको लगातार मिलते रहेंगे हमारे इस चैनल पर। तो आपको आज का जो वीडियो है कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और प्लीज़ यार चैनल पर आप लोग जुड़ो। चैनल पर जो भी टाइमिंग मैं बता चुका हूँ लाइव टेस्ट का सब कुछ का आप लोग ला करके दो, और सेकंड चैनल भी जाकर के सब्सक्राइब करो, वहाँ पर भी मैं आपको करंट अफेयर का लाइव टेस्ट करवाता हूँ। तो बस यार आज के इस वीडियो में इतना ही। बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में।